So hello everyone, welcome to eLearnam. स्वागत है आपका eLearnam पे एक बार फिर से, ठीक है। तो इस वीडियो में आज हम कुछ अलग टॉपिक पे बात करने वाले हैं, कुछ आपके स्टडी टॉपिक या प्रिपरेशन टॉपिक्स से कुछ अलग टॉपिक पे बात करने वाले हैं। हाँ, एग्जाम डेट्स भी आ चुकी हैं तो आपकी प्रिपरेशन भी तेज़ हो रही होगी। तो इसी, इस वीडियो में कुछ अलग टॉपिक पे बात करने वाले हैं, like how to write research article, कैसे लिखा जाए research article. अगर जो बच्चे लाइक एमएससी पास करके पीएचडी में आते हैं, कोर्स वर्क पूरा करते हैं, उनके पास, अ, एक बहुत बड़ा सवाल आता है, कैसे research article लिखें, कैसे रिसर्च गैप ढूंढें, कैसे अपना टॉपिक ढूंढें, रिसर्च टॉपिक ढूंढें, कौन-कौन से सॉफ्टवेयर होंगे, कैसे, मतलब लाइक बहुत सारे क्वेश्चन एक साथ आते हैं। तो उसी स्थिति को आपको आसान बनाने के लिए आज हम इस, अ, वीडियो में कुछ बा-, बात करने वाले हैं। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप research article को लिख सकें। ये एक सीरीज शुरू करेंगे आपके लिए, कैसे आप research article लिख सकें, कैसे डिफरेंट डिफरेंट सॉफ्टवेयर टूल्स आप यूज़ कर सकें रिसर्च में, कैसे अपने रेफरेंसेस को अरेंज कर सकें, कैसे थीसिस को अरेंज कर सकें, कैसे रिसर्च गैप ढूंढ सकें, कैसे लाइक डिफरेंट एक्सपेरिमेंट कर सकें, डिफरेंट मेथड्स परफॉर्म कर सकें, कौन-कौन से स्टैटिक्स टूल यूज़ होते हैं, कौन-कौन से स्टैटिक सॉफ्टवेयर यूज़ होते हैं। तो बहुत सी चीज़ों के बारे में इस सीरीज़ में बात करेंगे, ठीक है। जैसा कि आपको पता होगा कि research article मेनली एक abstract हो, एक टाइटल होता है, एक abstract होता है, introduction, methods and material, result and discussion, conclusion और लास्ट में रेफरेंसेस। और कुछ ये एक जनरल फॉर्मेट होता है किसी भी जर्नल का। कुछ जर्नल्स जैसे नेचर, नेचर में क्या होता है कि, अ, जो रिजल्ट एंड डिस्कशन होता है मटेरियल मेथड से ऊपर हो जाता है, ठीक है। लेकिन बात करें किसी भी एक जर्नल, किसी भी जर्नल की, तो एक सबसे पहले टाइटल होगा, abstract होगा, ठीक है, उसके बाद इंट्रोडक्शन होगा, मटेरियल मेथड्स होगा, रिजल्ट्स एंड डिस्कशन रहेगा, लास्ट में कंक्लूजन रहेगा, देन आपका एक्नॉलेजमेंट, बाकी सब चीजें, देन लास्ट में रेफरेंस, ठीक है। आ, ये एक जर्नल है कि जनरल फॉर्मेट है किसी भी जर्नल का। बाकी जर्नल की गाइडलाइंस के ये बदल भी सकता है, लाइक जैसे मैंने बताया कि नेचर के आर्टिकल्स में रिजल्ट एंड डिस्कशन ऊपर चला जाता है, ठीक है। और ये भी पता होगा आपको कि मोस्ट प्रोबेबली research articles आप जब पीएचडी में आते हैं लिखते होंगे, तो किसी किसी इंस्टीट्यूट में, किसी और भी इंस्टीट्यूट में किसी प्रोफेसर्स लोग आपसे एमएससी एमटेक में भी लिखवाते होंगे या बीटेक में भी लिखवाते होंगे। और किस-, किसी किसी लाइक ऑस्ट्रेलिया के इंस्टीट्यूट्स में तो लोग टेंथ एंड बच्चे टेंथ एंड ट्वेल्थ में भी research article लिखते हैं, ठीक है। और इस वीडियो में बेसिकली हम बात करेंगे abstract के बारे में, कैसे abstract लिखा जाता है, मतलब abstract आपको कैसे लिखना है, क्या बातों का ध्यान रखना है, कैसे आपको abstract लिखना है, क्या किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, क्या क्या पॉइंट्स इंक्लूड करना है, क्या इंक्लूड नहीं करना है, ठीक है, वो सब बातों का ध्यान रखा जाएगा।
तो ये, ये वीडियोस एक सीरीज चलेगी। लाइक इस वीडियो में बताऊँ कैसे abstract लिखना है, नेक्स्ट वीडियो में बताऊँ कैसे इंट्रोडक्शन लिखना है, नेक्स्ट वीडियो में बताऊँ कैसे मटेरियल मेथड्स लिखना है, और इन सबसे पहले मैं एक, एक और वीडियो ल-, लेके आऊँगा कैसे आपको रिसर्च गैप ढूंढना है, कि आप कैसे रिसर्च टॉपिक डिसाइड कर सकें, कि आप, क्योंकि एक बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है कभी भी आप पीएचडी में स्टार्ट करते हैं, कैसे क्या आपका रिसर्च टॉपिक होना चाहिए, और रिसर्च टॉपिक डिसाइड कर लिया, फिर उसमें आपको रिसर्च गैप ढूंढना पड़ता है, क्या फिर उसमें आपको नोवेल्टी भी लानी पड़ती है, तो बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में ये सब बताऊंगा कैसे आप रिसर्च गैप ढूंढें, कैसे नोवेल्टी ढूंढें। इस वीडियो में मैं बेसिकली बताऊंगा कैसे abstract लिखते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो abstract लिखने के लिए आपको ये सात बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आप, आपको अंडरस्टैंड your research, आपको रिसर्च परफॉर्म करनी हो तो बेसिक सी बात है, आपको अपने रिसर्च को अंडरस्टैंड करना, आपने क्या-क्या काम करना है, उसमें क्या-क्या काम किया है, ठीक है। उसके बाद आपको एक ब्रीफ, ब्रीफ इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करना है, ठीक है। Brief introduction in the sense like for example ले लीजिए, मैंने, हम रिसर्च करें micro algae based waste water treatment process में, लाइक हमें वेस्ट वाटर ट्रीट करना है थ्रू माइक्रो एल्गी, तो ब्रीफ इंट्रोडक्शन में हम एक दो लाइन बता देंगे माइक्रो एल्गी क्या है, ठीक है, कि वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट क्या है या माइक्रो एल्गी क्या है, तो उसके बारे में हम एक दो लाइन में आपका इंट्रोडक्शन दे देंगे। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट देखें क्या आपका ऑब्जेक्टिव है, लाइक उस पेपर में आप क्या ऑब्जेक्टिव है, क्या करना चाहते हैं, कि आप ऑप्टिमाइजेशन प्रोसेस करना चाहते हैं, लाइक कि micro algae based waste water treatment process का ऑप्टिमाइज करना चाहते हैं, या फिर कोई नई स्पीसीज आइसोलेट की है उसने आपने उसके उससे आप उसका एफिशिएंसी देखना चाहते हैं, लाइक ठीक है, लाइक आपने किसी अगर फर्मेंटेशन की बात करें, लाइक उसमें लाइक कि इथेनॉल फर्मेंटेशन है, तो ऑब्जेक्टिव हो गया कि हमने उसमें ऑप्टिमाइजेशन किया भाई कि उसमें हमें इथेनॉल लेवल को बढ़ाना है, या फिर कोई ऐसा बैक्टीरियल स्पीसीज आइसोलेट किया जो, जो कि हाई इथेनॉल प्रोडक्टिविटी दे सकता है, उस, उसको परफॉर्मेंस चेक किया। लाइक मोटा मोटा आपको ऑब्जेक्टिव डिसाइड करना है एक से दो लाइन में। तो ध्यान रखिएगा जितने भी ऑब्जेक्ट बता रहा हूं मैं आपको पॉइंट्स, ये सिर्फ और सिर्फ आपको एक से दो पॉइंट में ही लिखना है। Next methods, describe the methods, कि आपने क्या मेथड यूज किया। फॉर एग्जांपल आपने ऑप्टिमाइजेशन किया तो ऑप्टिमाइजेशन में कौन सा मेथड यूज किया है, आर एस ए मैंने रिस्पॉन्स सर्फेस मेथोडोलॉजी यूज किया है, या ए एन एन यूज किया है, लाइक आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्किंग, कि जी आई यूज किया है, कि मशीन लर्निंग यूज किया है, लाइक क्या आपका ऑब्जेक्टिव है। या फिर अगर आपका मेथड की आइसोलेशन, तो आइसोलेशन कैसे किया है, तो आपको मेथड बताना है एक से दो लाइन में, ठीक है। उसके बाद हाईलाइट की फाइंडिंग, क्या आपने फाइंड किया, क्या आपका रिजल्ट है और कैसे आपका रिजल्ट बाकियों के रिजल्ट से आपका अलग है। लाइक कि मेरा इथेनॉल प्रोडक्टिविटी आया है 12 ग्राम पर लीटर, वो तो इतना आएगा नहीं, तो 12 ग्राम पर लीटर आप, आपकी की फाइंडिंग हो गई। और लाइक कि मैंने, अ, हमारे एक्सपेरिमेंट में पता चला कि 99% नाइट्रोजन रिमूव हो गया, 99% फॉस्फेट रिमूव हो गया, तो ये आपकी की फाइंडिंग हुई। ये अगर आपका ऑप्टिमाइजेशन था तो लाइक कि, अ, विदाउट ऑप्टिमाइजेशन मेरा इतना रिमूवल एफिशिएंसी आ रहा था, विदाउट और ऑप्टिमाइजेशन के बाद इतना रिमूवल एफिशिएंसी आने लगा, ये आपकी की फाइंडिंग हो गई। डिस्कशन इम्प्लीमेंटेशन, इसमें बताना है जो आपने काम किया है अब वो आगे कहाँ अप्लाई हो सकता है, क्या उसका, अ, अ, एप्लीकेशन है कि आपने ऐसे फालतू में तो काम करेंगे नहीं, कुछ कुछ उसका एप्लीकेशन जरूर होगा, तो उसका क्या एप्लीकेशन है वो भी आपको बताना है, फिर लास्ट में आपको कंक्लूड कर देना है। तो ये चीज़ें कोई भी abstract लिखने से पहले ये चीज़ें आपको करनी है। और याद रखिएगा सारी चीज़ें आपको सिर्फ एक से दो लाइन में लिखना है। Abstract जितना छोटा होगा, जितना कंसाइज होगा, वो उतना ही अच्छा होता है। कि लाइक सबसे पहले अपने इंट्रोडक्शन स्टार्ट करें, अपना ऑब्जेक्टिव लिखें, मेथड लिखें, की फाइंडिंग लिखें, डिस्कशन लाइक क्या एप्लीकेशन है उसको लिखें, then last में उसको कंक्लूड कर दें। ठीक है, इससे आपका abstract पूरा हो जाएगा। ठीक है, और भी कुछ बातों का ध्यान रखना है आपको। कीप it short, mean मैं एक वन फिफ्टी वर्ड्स, लाइक किसी किसी जर्नल में आप लिख सकते हैं टू हंड्रेड या टू फिफ्टी वर्ड्स भी लिख सकते हैं, लेकिन कोशिश करिएगा आपका abstract एक सौ फिफ्टी वर्ड्स में खत्म हो जाए, एक सौ फिफ्टी वर्ड्स से ज़्यादा नहीं। और उसके बाद एडिट एंड प्रूफ रीड, उसको प्रूफ रीड जरूर करिएगा और उसमें कोई भी एब्रीवेशंस मत यूज करिएगा। Abbreviation in the sense like अगर आपको आरएसएम लिखना है, आरएसएम नहीं लिखेंगे आप, इसका पूरा नाम लिखेंगे, रिस्पॉन्स सरफेस मेथडोलॉजी। अगर आपको एएनएन लिखना है, आप एएनएन नहीं लिखेंगे, सिर्फ लिखेंगे आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्किंग, तो किसी भी एब्रीवेशंस का यूज नहीं करेंगे। और फॉलो जर्नल गाइडलाइन, तो जर्नल गाइडलाइन का मैंने ये बोला कि उसमें जनरल गाइडलाइंस भी दिए रखे हैं कि abstract कितने वर्ड्स का होना चाहिए, कितनी लाइन्स होना चाहिए। जनरली abstract जो है सारे जर्नल्स में वन फिफ्टी वर्ड्स का होता है, किसी किसी में आप टू हंड्रेड या टू फिफ्टी वर्ड्स भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो एक समरी बता दूं कि सबसे पहले आपको अपना उसमें टॉपिक इंट्रोडक्शन देना है एक दो लाइन में। नेक्स्ट आपको ऑब्जेक्टिव डिफाइन करना है। थर्ड आपको लिखना है क्या आपने क्या उसका मेथड था, देन की फाइंडिंग, इम्प्लीकेशन या इम्प्लीकेशन, देन कंक्लूड कर देना। ठीक है, चलिए एक एग्जांपल बताता हूं मैं आपको। ठीक है, तो ये एक one of my publication that was published in water research. तो इस इसके एग्जांपल से बताता हूं मैं। इसमें हमने काम किया था लाइक कि एक मशीन लर्निंग का यूज करके different different micro algae species से ऑप्टिमाइजेशन की थी। ठीक है, इसमें देख सकते हैं कि जब सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक से दो लाइन में यहाँ पे इंट्रोडक्शन बताया यहाँ तक कि माइक्रो एल्गी क्या है और क्या क्या उसका कैसे वेस्ट वाटर ट्रीट करता है। ठीक है, उसके बाद मैंने अपना ऑब्जेक्टिव डिफाइन किया इस लाइन में। ठीक है, थर्ड फर्स्ट पॉइंट क्या था, इंट्रोडक्शन, मैंने वन दो लाइन में इंट्रोडक्शन दे दिया अपने काम का। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव, नेक्स्ट लाइन में मैंने यहां से यहां तक ऑब्जेक्टिव डिफाइन कर दिया। ठीक है, नेक्स्ट क्या आता है, मेथड, क्या आपने मेथड यूज किया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने डिसीजन ट्री यूज किया था ऑप्टिमाइजेशन के लिए, तो मैंने अपना मेथड भी बता दिया। थर्ड, वैसे थर्ड पॉइंट बताया कि आपको मेथड डिफाइन करना कि आपके लाइक अगर ऑप्टिमाइजेशन कर रहे हैं तो आप किस एल्गोरिथम का यूज कर रहे हैं, तो जैसे मैंने डिसीजन ट्री का यूज किया था, तो थर्ड पॉइंट में मैंने अपना ऑप्टिमाइजेशन ऑब्जेक्टिव बता दिया। देन आता है की फाइंडिंग्स। अब इस नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने की फाइंडिंग्स बता दी, ठीक है, क्या मेरे रिसर्च में फाइंडिंग्स थी, क्या की फाइंडिंग थी। लास्ट में इम्प्लीमेंटेशन कहाँ यूज कर सकते हैं, जैसे कि मैंने बता दिया कि ये आप इस काम को वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट को लार्ज स्केल पे स्केल अप के लिए यूज कर सकते हैं, ये एप्लीकेशन हो गया। देन यहाँ पे इसी लाइन में मैंने कंक्लूड कर दिया, ठीक है। तो होप कि आपको होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा आ, कि कैसे abstract लिखना है। तो abstract लिखने के लिए फिर मैं समरी बता दूं। सबसे पहले एक से दो लाइन में इंट्रोडक्शन, देन एक से दो लाइन में ऑब्जेक्टिव, एक से दो लाइन में मेथड, एक से दो लाइन में की फाइंडिंग, एक से दो लाइन में आपका जो उस काम का एप्लीकेशन है वो लिखिएगा, और इसके बाद लास्ट में ऑब्जेक्टिव, ठीक है। और ये सीरीज चलती रहेगी, तो इस, इस सारी सीरीज को जरूर देखिएगा। इस नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कैसे आप रिसर्च गैप को ढूंढें, कैसे पीएचडी का टॉपिक डिसाइड करें, और उसी में बताऊं कैसे आपको रिसर्च प्रपोजल लिखें, कैसे एसओपी लिखें, ठीक है। तो बने रहें eLearnam के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा इसे लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you, bye bye, stay tuned.